Good evening to good evening to all of you. Welcome to Brijesh education channel. Class tenth information technology का तेरह मार्च को एग्ज़ाम है, तो मैंने पहले दो वीडियो अपलोड किया हुआ है, आज मैं तीसरा वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। पिछला जो मेरा पहला वीडियो था उसमें फर्स्ट टू चैप्टर के मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे, और जो मेरा सेकंड वीडियो था वो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताए थे। वो तो वीडियो थोड़ा लंबा हो गया था, लेकिन उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आजकल जो DBMS है वो मार्केट में और कंपनी में बहुत यूज़ होता है, तो वो चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए वो वीडियो थोड़ा लंबा बन गया। आप लोगों को वो दोनों वीडियो देखना है। और ये जो आज मैं तीसरा वीडियो बना रहा हूँ जिसमें चैप्टर फोर्थ आपका web application and security, ये ये तीन वीडियो आप सबको देख के जाने हैं। ये तीनों वीडियो मैंने बनाया है, मैंने पिछले तीन चार साल के क्वेश्चन पेपर मैंने एग्जामिन किया हुआ है, देखा हुआ है, रिसर्च किया हुआ है, और मैंने sample paper भी देखा हुआ है। उन सबको मिला के मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ। तो ये क्वेश्चन तो आपको देख के ही जाना है, ये आपका एंड टाइम है। इस एंड टाइम में आपको ज़्यादा यहाँ वहाँ भागने की जरूरत नहीं है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया जा रहा है उसको करिए, क्वेश्चन वहीं से आएंगे। और आपके पचास नंबर का थ्योरी का पेपर होगा और पचास का प्रैक्टिकल आपका हो चुका है। जो आपका पचास नंबर का थ्योरी है यही क्वेश्चन आएंगे और आपके चालीस से ऊपर नंबर आराम से आ जाएंगे। पेपर बहुत ईजी आएगा, टेंशन नहीं लेना है। आपका जो एंड टाइम है इसमें आपको रिवीजन में ज़्यादा ध्यान देना है। जो मैंने दो वीडियो अपलोड किए थे उन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और जिनके पास sample paper नहीं है मैं sample paper का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और जिसके पास आईटी का बुक नहीं है वो आईटी का बुक भी अगर चाहिए तो वो भी लिंक में मिल जाएगा आपको। और sample paper आपको करके जाने हैं, क्योंकि उसमें एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, आपका ग्रीन स्किल और स्ट्रेस मैनेजमेंट, इस टाइप के क्वेश्चन दस क्वेश्चन आपके आएंगे एमसीक्यू टाइप के। तो वो क्वेश्चन आपको एक बार देख के जाना, एक आइडिया मिल जाएगा। तो ठीक है, तो ये जो तीन वीडियो मैं डाल रहा हूँ ये आपको देख के जाना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आप आज आपका चैप्टर है web application and security. इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है, इसमें आपको पढ़ना है working with accessibility option, networking fundamental, उसके बाद इंस्टेंट मैसेजिंग, और गूगल टॉक कैसे होता है, और वेब पेज हम कैसे ब्लॉग में हम वेब पेज कैसे अपलोड कर सकते हैं, उसके बाद इसमें ब्लॉग एडिटर कौन कौन से होते हैं, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कौन कौन से होते हैं, क्या क्या होता है, और इंटरनेट सिक्योरिटी और वर्क प्लेस में हम सेफ्टी कैसे मेजर कर सकते हैं, और health and safety at work place कैसे होता है। ठीक है, ये आपको पढ़ना है। अब पहला आपका टॉपिक है एक्सेसिबिलिटी। एक्सेसिबिलिटी क्या होता है? एक्सेसिबिलिटी वो होता है जिन्हें कोई डिसेबिलिटी है, जिन्हें विजन इम्पेयरमेंट है, जिन्हें सुनाई नहीं देता है, जिन्हें कॉन्ग कॉन्जिनेटिव डिसेबिलिटी है, या फिर कोई परेशानी है, या जिनका मोटर स्किल में दिक्कत है, पैरालिसिस है, हाथ मूवमेंट नहीं हो पा रहा है, उनके लिए एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन होता है। ठीक है, तो आपको ये बस पढ़ना है। और किस किस टाइप के आपके ये एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन होता है ये आपको पढ़ना है। डिसेबिलिटी कौन कौन से टाइप के होते हैं, तो यहाँ देखो दिया हुआ है, डायलेक्सिया दिया हुआ है, आ, उसके बाद आपका कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट दिया हुआ है, लर्निंग डिसेबिलिटी दिया हुआ है, और होता है ए डी एच डी, ये क्या होता है, attention deficit hyper activity disorder. ठीक है, और एक होता है ऑटिज्म।
और vision impairment, low vision, complete और पार्शियल ब्लाइंडनेस या कलर ब्लाइंडनेस या हियरिंग इम्पेयरमेंट जिन्हें सुनाई नहीं देता है, पैरालिसिस या हाथ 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 से मूवमेंट नहीं हो रहा माउस में या, या कीबोर्ड में, तो ये सब उनके लिए है जिन्हें कुछ डिसेबिलिटी है, ठीक है ना। तो इतने टाइप के डिसेबिलिटी होते हैं। उसके बाद आपको कैसे इसको लॉन्च करना है, विंडो एक्सपी है, विंडो एक्सपी मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम वो होता है जिसके थ्रू कंप्यूटर वर्क करता है, ठीक है। तो अब विंडो एक्सपी यूज़ नहीं हो रहा है, विंडो सेवन, विंडो एट ये यूज होता है। तो विंडो एक्सपी या विंडो सेवन एट में जाएंगे, लेफ्ट साइड में बॉटम में आपका एक स्टार्ट का आइकन बना होगा, वहाँ क्लिक करेंगे, फिर कंट्रोल पैनल, फिर एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन, यहाँ पे आपको एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन मिलता है। इस, इस टाइप का आपको, आपको खुल जाएगा, ये पूरा आपका चेक बॉक्स खुल जाएगा, ठीक है। अब पहले आपको देखो इसमें क्या करना है, स्टिकी की। फर्स्ट आपका क्या है, स्टिकी की। स्टिकी की क्या होता है, ये एक एक्सेसिबिलिटी फीचर है। ये किसके लिए है, जो फिजिकल डिसेबिलिटी है, जिन्हें फिजिकल डिसेबिलिटी है उनके लिए है। और ये क्या काम करता है, ये जो मॉडिफायर की होते हैं, जैसे मॉडिफायर की किसको बोलते हैं, शिफ्ट कंट्रोल और एल्ट, ठीक है। शिफ्ट कंट्रोल और एल्ट जो मॉडिफायर की है ये हमेशा एक्टिव रहता है जब तक आप कोई अदर की प्रेस ना कर दें। तो आप में, आपको इसमें क्या पढ़ना है, जो स्टिकी की किसके लिए है, फिजिकल डिसेबिलिटी जिन्हें है उनके लिए, और क्या काम करता है, जो मॉडिफायर की है इन्हें एक्टिव, एक्टिव करता है जब तक आप कोई दूसरा की प्रेस ना कर दें, ऑटोमेटिक एक्टिव रहता है, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट क्या है आपका, फिल्टर की। तो फिल्टर की किसके लिए है, ये जो रिपीटेड की स्ट्रोक होते हैं, रिपीटेड जो कैरेक्टर लेटर होते हैं, ये इसको इग्नोर करता है और टाइपिंग को ईजी करता है और फास्ट बनाता है, ठीक है। आपको बस ये पढ़ना है किसके लिए है और ये क्या काम करता है, बस ये पढ़ना है। तो फिल्टर की बता दिया मैंने, नीचे आ जाओ टोगल की। तो टोगल की किसके लिए है, उनके लिए जिन्हें दिखाई नहीं देता, विजन इम्पेयरमेंट, और या तो कॉग्निटिव डिसेबिलिटी। कॉग्निटिव मतलब होता है बुद्धिमत्ता, जिन्हें, जिनके आईक्यू लेवल में थोड़ी प्रॉब्लम है या जिन्हें विजन इम्पेयरमेंट है उनके लिए होता है। और टोगल की क्या काम करता है, ये क्या करता है, कैप्स लॉक, नम लॉक और स्क्रॉल लॉक, इसको ये ऑटोमेटिक क्या करता है, साउंड इमिट करता है कि आपका साउंड कैप्स लॉक ऑन हो गया है, नम लॉक ऑन हो गया है, स्क्रॉल लॉक ऑन हो गया है। तो ये आपको पढ़ना है, ये जो की होते हैं किसके लिए है, क्या काम करता है, बस ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद बहुत सारा है, ये आप देख लेना, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा, ठीक है। आ, कर्सर ऑप्शन भी होता है, माउस टैब होता है, जिन्हें माउस पकड़ने में कुछ दिक्कत होती है तो उनके लिए होता है माउस की डिफ़िकल्टी यूजिंग ए माउस, जिन्हें माउस पकड़ने में कुछ दिक्कत है उनके लिए होता है माउस, माउस टैब, ठीक है ना, माउस की। उसके बाद नीचे आ जाओ, सीरियल की, ये आपको, आपको एक बार देखना है, ठीक है। अब आ जाओ नेटवर्किंग फंडामेंटल। नेटवर्किंग फंडामेंटल ये होता है, नेटवर्क मतलब होता है कि जिसमें बहुत सारे कंप्यूटर आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं उसको बोलते हैं नेटवर्किंग। आपस में कंप्यूटर इंटरकनेक्टेड हैं, वो क्या करते हैं, फाइल शेयर, डेटा ट्रांसफ़र करते हैं, आ, फोटो वीडियो ट्रांसफ़र कर सकते हैं आपस में एक दूसरे के साथ, प्रिंटर और स्कैनर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो ये होता है नेटवर्क, जहाँ पे आपस में कुछ भी आप शेयर करते हो, ठीक है, थ्रू नेटवर्क।
नेटवर्क में बहुत सारे आपस में आप शेयर करते हो और नेटवर्क में कंप्यूटर आपस में कनेक्ट होते हैं। और आपके दो टाइप के आर्किटेक्चर होते हैं, एक होता है पीयर टू पीयर, एक होता है client server. Peer to peer में क्या होता है, जो इक्वल स्टेटस होता है, हर एक कंप्यूटर इक्वल एक समान होता है पीयर टू पीयर में, ठीक है। और हर एक टर्मिनल के पास इक्वली कंपोनेंट सीपीयू होते हैं। तो पीयर टू पीयर में क्या याद रखना है, सब एक समान होते हैं। और क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर में क्या होता है, जो सर्वर होता है वो बहुत पावरफुल होता है और क्लाइंट उतना पावरफुल नहीं होता है। तो क्लाइंट क्या करता है, सर्वर से सर्विस लेता है और सर्वर क्या करता है, सर्विस देता है। तो जो ज़्यादा पावरफुल होगा वो सर्विस देगा दूसरे को, जो कमज़ोर होगा। तो सर्वर इसमें बहुत ज़्यादा पावरफुल है और क्लाइंट इसमें थोड़ा कमज़ोर है। तो क्लाइंट सर्विस लेता है, सर्वर क्लाइंट, क्लाइंट को सर्विस देता है। आपके नेटवर्क कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के नेटवर्क इसमें दिया हुआ है, एक होता है लेन, एक होता है वेन और एक होता है मेन, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। वो आपके सिलेबस में अभी दिया नहीं है इसमें। तो लेन क्या होता है, लोकल एरिया नेटवर्क, ये एक छोटे एरिया में काम करता है, ठीक है। जैसे छोटा ज्योग्राफिकल एरिया, जैसे होम हो गया, स्कूल हो गया, कंप्यूटर लैब हो गया, ऑफिस बिल्डिंग हो गया, इन सब में जो छोटे रेंज में काम करता है। जैसे इसका एग्जाम्पल हो गया वाईफाई, वाईफाई छोटे रेंज में काम करता है, छोटे एरिया में। और एक होता है वाइड एरिया नेटवर्क, ये बहुत लार्ज एरिया में काम करता है। जैसे कि एक कंट्री से दूसरे कंट्री आपको इंटरनेट इस्टेब्लिश करना है तो उसके लिए आप वाइड एरिया नेटवर्क यूज़ करेंगे। इसका बेस्ट एग्जांपल है इंटरनेट, ठीक है। इंटरनेट पूरा वर्ल्ड में चलता है, तो इसका बेस्ट एग्जांपल है इंटरनेट। अब एक हो गया इंटरनेट। इंटरनेट आपको पता ही है इंटरनेट क्या है, आप कहीं से भी इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं, इंटरनेट में आप फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं, फाइल डाउनलोड कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं, हर एक काम आप कर सकते हैं, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट है world wide web, W W W. World wide web क्या होता है, वर्ल्ड वाइड का फाउंडर आपको याद करना है, फाउंडर कौन है, टिम बर्नर्स-ली इसके फाउंडर हैं। और वर्ल्ड वाइड वेब क्या करता है, ये आपको वेब पेज को एक्सेस करता है, दिखाता है कहाँ पे, वेब ब्राउज़र पर। तो world wide, world wide web क्या है, वेब क्या है, एक तरह का जाल है जिसके अंदर बहुत सारे वेब पेज हैं। तो ये क्या करता है, उस वेब पेज को एक्सेस करके आपको दिखाता है। कहाँ दिखाता है, वेब ब्राउज़र पर। और वेब ब्राउज़र क्या क्या होते हैं, जैसे गूगल क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया। तो वर्ल्ड वाइड वेब क्या हो गया, पता, पता चल गया ना। अब ये क्या क्या आपको शेयर करता है, टेक्स्ट दिखाता है, इमेज दिखाता है, वीडियो दिखाता है और अदर मल्टीमीडिया आपको कंपोनेंट ये दिखाता है। ये सारे वेब पेज में होते हैं। अब आपको पढ़ना है एडवांटेज नेटवर्किंग के। तो क्या क्या एडवांटेज होते हैं नेटवर्किंग के, डेटा शेयरिंग होता है, फाइल ट्रांसफर होता है, हार्डवेयर शेयरिंग होता है, हार्डवेयर में प्रिंटर और, और, और स्कैनर शेयर कर सकते हैं आप, इंटरनेट एक्सेस शेयरिंग, इंटरनेट भी हम शेयर करते हैं आपस में, जैसे किसी ने हॉटस्पॉट्स ऑन कर दिया तो कोई दूसरा वाईफाई कनेक्ट करके उसको इंटरनेट, उसका इंटरनेट एक्सेस कर सकता है, ठीक है। उसके बाद इंटरनेट बेस्ड एप्लीकेशन होते हैं, जैसे वेब ब्राउज़र हो गया, ईमेल क्लाइंट हो गया, चैट हो गया, वीडियो कॉलिंग हो गया, ऑडियो हो गया, ये सारे आप एडवांटेज हैं किसके, नेटवर्किंग के, ठीक है।
अब एक होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। ये क्या होगा, क्या करता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करता है। अब ये इंटरनेट सर्विस कैसे प्रोवाइड कर सकता है, एक होता है डायल अप यूजिंग मॉडेम, एक होता है डायरेक्ट वायर से, एक होता है वायरलेस से। इन तीन तरीके से ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करता है, बस ये याद करना है। अब मॉडेम आ जाओ। मॉडेम क्या होता है, मॉड्यूलेटर और डी मॉड्यूलेटर। इसका काम क्या है, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करना through phone line. Phone line से ये एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, सिंपल है। अब आपको ये याद करना है ये कितने ये वायर्ड हैं, कौन कौन से वायर्ड टाइप के हैं, कौन कौन से वायरलेस हैं। तो वायर्ड कौन कौन से होते हैं, डायल अप, डीएसएल। डीएसएल क्या होता है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। तो डायल अप और डीएसएल और केबल इंटरनेट एक्सेस ये वायर होते हैं। और वायरलेस थ्री जी, वाईमैक्स और वाईफाई ये आपके वायरलेस हैं, ठीक है। अब डायल अप देख लो। डायल अप क्या होता है, ये इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड करता है through public switch telephone network. जो पब्लिक के लिए जो टेलीफोन का जो नेटवर्क बिछा रहता है ना, जो एक वायर आता है टेलीफोन का पतला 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 पतला, उसके थ्रू हम इंटरनेट एक्सेस यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा स्लो होता है, अब इसका यूज कम हो गया है। और एक होता है डायल अप कनेक्शन, एक होता है डायल अप, एक होता है dial up connection. Dial up connection थोड़ा फास्ट काम करता है, देखो हाई स्पीड है ना, हाई स्पीड होता है ये, लेकिन डीएसएल के थ्रू यूज होता है। डीएसएल मतलब डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। अगर आप डायल अप कनेक्शन यूज़ करेंगे तो आपको डीएसएल या तो केबल मॉडेम यूज़ करना होगा, और ये फास्ट इंटरनेट आपको प्रोवाइड करता है। देखो डीएसएल दिया ना, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ये क्या करता है, provide internet access by transmitting digital data over wired. ये भी वायर्ड से ही होता है, लेकिन इसमें एक मॉडेम लगा रहता है जो आपको फास्ट, देखो हाई फ्रिक्वेंसी इंटरफेस, आपको हाई फ्रिक्वेंसी इंटरफेस देता है। ये भी टेलीफोन वायर से ही होता है, लेकिन इसमें एक मॉडेम या तो डीएसएल लगा रहता है जो, जो हाई फ्रिक्वेंसी इंटरफेस प्रोवाइड करता है और आपका नेट स्पीड फास्ट होता है, ठीक है। अब एक होता है केबल इंटरनेट एक्सेस, जो केबल के थ्रू, वायर के थ्रू आप इंटरनेट एक्सेस कर रहे हो, ये सब इसके अंदर आ जाएगा। थ्री जी, थ्री जी तो पता ही है, थ्री जी अब तो फाइव जी आ गया है। थ्री जी भी हाई, हाई स्पीड होता है, लेकिन अब फाइव जी आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर थ्री जी आएगा तो आपको लिखना है कि हाई स्पीड डाउनलोड प्रोवाइड करता है, पैकेट एक्सेस करता है, सिंपल आपको थ्री जी के बारे में लिखना है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है वाईमैक्स। वाईमैक्स क्या होता है, world wide interoperability for microwave access. ये क्या काम करता है, लॉन्ग रेंज सिस्टम है ये, जहाँ छोटे छोटे, जहाँ डीएसएल और cable internet access can not be use, जहाँ डीएसएल और केबल इंटरनेट पर पहुँच नहीं पाते हैं, वहाँ वाईमैक्स काम करता है। वाईमैक्स आपका क्या करता है, ये लार्ज एरिया में काम करता है, अक्रॉस सिटी और country, variety of device, many kilometre, जो बहुत लार्ज डिस्टेंस होते हैं वहाँ वाईमैक्स काम करता है, ठीक है। WiMAX large area, large geographical area में काम करता है, जहाँ डीएसएल और केबल इंटरनेट एक्सेस पहुँच नहीं पाते हैं, ठीक है। और एक होता है वाईफाई। वाईफाई तो पता ही है, वाईफाई छोटे एरिया में काम करता है, ठीक है। वाईफाई हाई स्पीड आपको देता है। वाईफाई का फुल फॉर्म क्या है, वायरलेस फिडेलिटी, वायरलेस फिडेलिटी इसका फुल फॉर्म है। और छोटे बिल्डिंग में देखो, ओल्ड बिल्डिंग, आउटडोर एरिया, छोटे एरिया में आप इसको यूज़ कर, कर सकते हैं, इसका रेंज कम होता है, ठीक है।
उसके बाद आ जाओ नेक्स्ट क्या पढ़ना है आपको दिखाते हैं। आपको ये जो मैं बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये छोड़ के नहीं जाना, आपको करने हैं, ठीक है। Instant messaging, instant messaging, messaging तो पता ही है कैसे भेजते हैं, फेसबुक से भेज सकते हैं, जीमेल से कर सकते हैं, याहू से, गूगल टॉक से, ठीक है। आप आपको ये पढ़ना है। फीचर क्या क्या है, आप टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं, ऑडियो कॉलिंग कर सकते हैं, वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं, फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मैसेज हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। ये सारे आपके फीचर हैं इंस्टेंट मैसेजिंग के। ये आप बना के भी लिख सकते हो, बहुत ईजी है। अब आपको अकाउंट बनाना है, अकाउंट बनाना सबको आता होगा, गूगल टॉक में बन, बना, बना सकते हो, याहू मैसेंजर, स्काइप हो गया, विंडो लाइव मैसेंजर हो गया, रेडिफ हो गया, इन सब में आप इंस्टेंट मैसेजिंग सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। मीबो हो गया, याहू मैसेंजर, मैसेंजर हो गया, I M O हो गया, ये सारे अब यूज़ होते नहीं, ये पुराना सिलेबस है, अब ये यूज़ होता नहीं है। तो आपको लिखने हैं, आपको जो अभी लेटेस्ट पता है वो लिख दो, जैसे फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया, इंस्टेंट मैसेजिंग का वो आप लिख सकते हो, ठीक है। अब गूगल टॉक में आप चैट कर सकते हो, ये वही बोला है जो हम चैट करते हैं ना, सब वही है। ये बुक थोड़ा ओल्ड हो गया है, आप जीमेल में भी चैट कर सकते हो, जीमेल में चैट किया होगा आपने, बहुत सिंपल है चैट करना जीमेल में, याहू में भी चैट कर सकते हो, वही सब बता रहा है। अब आपको ब्लॉग होता है, आप अपना ब्लॉग बना सकते हो किसमें, वेब पेज पर, ठीक है। हम ब्लॉग क्यों बनाते हैं, अगर आपको कोई मैसेज आपको भेजना है, कन्वे करना है एक मैसेज अपना किसी इवेंट के बारे में, अनाउंसमेंट करना है, न्यूज़ है, कोई रिव्यू देना है आपको मूवी का, ठीक है, तो वो आप ब्लॉग में कर सकते हो। तो ब्लॉग आप किस में बनाओगे, वेब पेज पे। वेब पेज में आप ये सब चीज़ लिख सकते हो, उसी को बोलते हैं ब्लॉग। और ये कहाँ चलता है, वेब ब्राउज़र पर चलता है। Web browser Google Chrome, Mozilla Firefox, उसमें आप अपना वेब पेज ओपन कर सकते हो और आप अपने वेब पेज में आप ब्लॉग बना सकते हो, अपनी इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हो पब्लिक के साथ, ठीक है। अब ये डिफरेंट टाइप के ब्लॉग्स हैं, WordPress, Blogger, blog, Weebly, Blogsome, ये आपको याद करने हैं। ये सारे ऑफलाइन है, ये आप फ्रीली अवेलेबल है, आप फ्रीली इस ब्लॉग को यूज कर सकते हो, ठीक है। आप ब्लॉग अकाउंट कैसे बनाते हैं वो बताया, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ नीचे, उसके बाद ऑफलाइन ब्लॉग एडिटर, आपने ब्लॉग तो बना दिया, आपको ब्लॉग को एडिट करना है, तो एडिटर कौन कौन से हैं ये दिया हुआ है, क्योमा, window live writer, blog dash, ये सारे अब यूज होते नहीं है। ये सिलेबस बहुत पुराना बुक छपा हुआ है, लेकिन हमें, हमें अभी यही सिलेबस करना है, तो ये सब आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ नीचे, उसके बाद आप आ जाओ यहाँ पे ऑनलाइन ट्रांजेक्शन। अब ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हम करते हैं ना, फेसबुक से हम, सॉरी अमेज़न में हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, तो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कैसे करते हैं, क्या ये यूज़फुल है, हमारा टाइम बचाता है, और कभी-कभी हमें कूपन, कूपन भी मिलता है और पैसे भी थोड़े कम लगते हैं, थोड़े छूट डिस्काउंट मिल जाता है। ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कैसे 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 करते हैं, एन, एन ई एफ टी और आर टी जी एस दो तरीके होते हैं। एन ई एफ टी क्या है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, और आर टी जी एस होता है रियल टाइम ग्रोस सेटलमेंट। अगर आपको, आपको बल्क में पैसा भेजना है तो आप एन ई एफ टी और आर टी जी एस के थ्रू पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हो। इसने हमारा लाइफ बहुत ईजी बना लिया है। हम घर बैठे बैठे कहीं से भी, हमें कोई फ़ीस कटवाना है तो बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे बैठे हम ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो बहुत आजकल टाइम में बहुत यूजफुल है। जो बिजनेस जो चलते हैं बड़े-बड़े, वो सेकेंडों में मिन-, मिनट में कई करोड़ों का ट्रांजेक्शन कर देते हैं। तो ये किस, कैसे हो रहा है? ऑनलाइन ट्रांजेक्शन बेनिफिट, बहुत सारा इसका बेनिफिट है, ठीक है। अब देखो ऑनलाइन शॉपिंग कैसे आपका यूजफुल है। Customer does not have sufficient time to visit store, आपके पास स्टोर जाने का टाइम नहीं है। और visiting, visiting store is more expensive, आजकल विजिटिंग जो स्टोर में जाना बहुत एक्सपेंसिव हो गया है, किराया लगता है, तो आप ऑनलाइन प्रोडक्ट खरीद सकते हो, ठीक है। और प्रोडक्ट और service that is not available in the local market, आज जो लोकल मार्केट में कुछ सामान आपको नहीं मिल रहा है वो आपको ऑनलाइन में अवेलेबल हो जाता है। तो ये सारे आपके बेनिफिट हैं। और कौन-कौन से हैं पॉपुलर वेबसाइट, आईआरसीटीसी हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, ईबे हो गया, रेड बस हो गया, जो भी आपको पता है आप लिख सकते हो। मीशो, अमेजोन, अभी नया नया बहुत सारा आया है, आप वो सब लिख सकते हो। फ्लिपकार्ट में भी आप कर सकते हो, वही सब बता रहा है, ठीक है। आपको बना बना के लिखना है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, छोड़ के आपको जाना नहीं है, ठीक है। उसके बाद इंटरनेट सिक्योरिटी, इंटरनेट सिक्योरिटी तो बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इंटरनेट सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कराया तो आपका अकाउंट हैक होने का चांस बहुत ज़्यादा है, जिसमें आपके पूरे बैंक अकाउंट डिटेल हैं, ये सारे हैक, हैक हो जाएगा। तो आपको इंटरनेट सिक्योरिटी मेजर अपनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब इसमें आप कैसे मेजर अपना सकते हो, देखो हाई रिस्क होता है फ्रॉड होने का, ठीक है। ये आपको सेशन बताएगा कैसे आपको बचाना है। आपको एंटीवायरस इंस्टॉल करना है अपने कंप्यूटर पर या अपने मोबाइल पर। एंटीवायरस एक सॉफ्टवेयर होता है, इस एंटी स्पाईवेयर, ये आपको इंस्टॉल करना है। और फायरवॉल एक, एक होता है कंप्यूटर में, उसको आपको एक्टिव करना है फायरवॉल को। ये आपको अनऑथराइज जो नेटवर्क होता है उसको एक्सेस करने नहीं देगा, ठीक है। अब आप कैसे सिक्योरिटी बेस्ट कर सकते हो, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाकर। और जो पासवर्ड बनाओगे उसमें अल्फा न्यूमेरिक और स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। और पासवर्ड ऐसा बनाओ जो ईजी नहीं हो क्रैक करने के लिए, जो अदर गेस ना कर पाए। पासवर्ड आपके favourite colour, friends, relative name, bike number, mobile number, ये सब नहीं होना चाहिए, नहीं तो कोई ईजिली उसको गेस करके वो हैक कर लेगा, ठीक है। और पासवर्ड को दो तीन वीक में आपको चेंज करना है बार बार, ठीक है। अब आप पासवर्ड आपको कैसे बनाना है मैंने बता दिया है। और देखो जब आप कहीं भी पासवर्ड बनाते हो वो ये दिखाता है ये वीक है, ये फेयर है, ये वीक है और ये स्ट्रॉन्ग है। तो जब तक स्ट्रॉन्ग ना आए, आपको पासवर्ड स्ट्रॉन्ग बनाना है, तब चांस कम होता है कि कोई आपका हैक कर ले। अगर ईजी बनाओगे तो कोई भी हैक कर लेगा। अब देखो क्या क्या आपको गाइडलाइंस मेजर अप करना है, बारह से चौदह कैरेक्टर के बीच में होना चाहिए, ठीक है। रिपीटेशन वर्ड नहीं होना चाहिए, डिक्शनरी का वर्ड नहीं होना चाहिए, लेटर और नंबर सीक्वेंस में नहीं हो-, होना चाहिए, रिलेटिव का नाम नहीं होना चाहिए, ठीक है। नंबर और सिंबल होना चाहिए, कैपिटल और लोअर केस भी होना चाहिए, ठीक है। और हर मल्टीपल साइट पर अलग-अलग पासवर्ड बनाना पड़ेगा आपको, तब जाके आपका पासवर्ड स्ट्रॉन्ग रहेगा। ये एग्जांपल दिया हुआ है स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का, ठीक है। इस तरह आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है, नहीं तो आपका अकाउंट हैक हो सकता है। अकाउंट हैक हो, हैक हो गया तो आपके सारे ट्रांजेक्शन हैक हो जाएगा, पैसा चला जाएगा, ठीक है। और आपको जो कुकीज़ होता है ना, जो ब्राउज़र में हिस्ट्री होता है, वो आपको डिलीट करना है बार बार, नहीं तो कोई भी आपका हिस्ट्री चेक कर लेगा, वहाँ से भी वो एक्सेस कर सकता है। और जो आपके जीमेल में जो स्पैम आता है या जीमेल में कोई भी मेल आता है, वो आपको क्लिक नहीं करना है। जो भी लगता है कि आपको ये ज़रूरी मेल है वही क्लिक करना है, ठीक है। फायरवॉल होता है कंप्यूटर में, वो आपको इंस्टॉल करना है बार बार, उसको अपडेट करना है। ये अनऑथराइज जो नेटवर्क होता है ना, उससे सिक्योर करता है, कोई भी आपका कंप्यूटर हैक नहीं कर पाएगा। तो ये सारे आपको मेज़र आपको लेने हैं अगर आपको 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 सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है तो। और ब्राउज़र को आपको हमेशा क्लियर करना है, जो हिस्ट्री उसको हटाना है, क्लियर करना है, ठीक है। ये सब आप मेज़र ले सकते हो जिससे आपके अकाउंट हैक नहीं होगा। अब आप वर्क प्लेस में सेफ्टी कैसे मेजर कर सकते हो, देखो आपको फायर सेफ्टी लगाना है, फॉल एंड स्लिप का ध्यान रखना है, इलेक्ट्रिकल सेफ्टी लगाना है और फर्स्ट एड होना चाहिए इमरजेंसी में। तो इन सब का आपके पास यूज़ होना चाहिए, तब जाके आप सेफ्टी रूल मेजर कर पाओगे वर्क प्लेस में। Fire safety, fall and slip का ध्यान रखना है, इलेक्ट्रिकल सेफ्टी और यूज़ ऑफ फर्स्ट एड, ये सब आपके पास होना चाहिए वर्क प्लेस में। अब बेसिक फायर सेफ्टी कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, फायर स्केप प्लान होना चाहिए प्रॉपर निकलने के लिए, उसे रेगुलर ड्रिल करना है, स्मोक अलार्म बजना चाहिए, नो स्मोकिंग जोन होना चाहिए और सेफ्टी इक्विपमेंट होना चाहिए और उसको उसका ध्यान रखना चाहिए रेगुलरली। ये सारे मेज़र हैं। स्लीप के भी मेज़र हैं, क्लीन करना है एरिया, ठीक है, स्लीपी फुटवेयर नहीं पहनना है, ऑयल ऑयल डस्ट नहीं होना चाहिए, ये सारे मेज़र हैं, ये आपको देखने हैं। फर्स्ट एड यूट, मतलब ये आप बना के भी लिख सकते हो, ये उतना हार्ड नहीं है, ठीक है। हजार्डियड है। अब आप कैसे एक्सीडेंट को प्रिवेंट कर सकते हो इमरजेंसी में। अब पहले आपको ये पता होना चाहिए एक्सीडेंट होता क्या है, कितने टाइप के होते हैं। एक स्लिप एंड फॉल एक्सीडेंट, कोई गिर गया, fire, industrial disease illness, road traffic accident, clinical accident और स्पोर्ट रिलेटेड एक्सीडेंट, इतने टाइप के एक्सीडेंट होते हैं, ठीक है। अब आप कैसे इसको हैंडल कर पाओगे, एसओपी होता है, एक रूल्स होता है, उसको आपको फॉलो करना है, सेफ्टी मेजर लेना है to prevent work place accident. Immediate call medical team को इमीडिएट कॉल करना है, स्टे अलर्ट रहना है और आपको जो इमरजेंसी इमरजेंसी ड्रिल होता है उसमें आपको हमेशा पे अटेंशन करना है, ध्यान देना है उस इमरजेंसी ड्रिल ड्रिल में, ठीक है। अब देखो टाइप ऑफ इमरजेंसी कितने टाइप होते हैं, chemical spill, extreme heat wave, drought, pandemic, terrorist attack, fire, flood, thunderstorm, leakage of some hazardous gas या केमिकल, ये सारे आपके क्या हैं, टाइप ऑफ इमरजेंसी हैं, ठीक है। अब some of the type of emergency that require evacuation, जैसे बाहर निकलने, आपको इवैक्यूएशन मतलब बाहर निकलना, फायर अगर हो गया उसमें बाहर निकलने की जगह होना चाहिए, एक्सप्लोजन हो गया, कहीं बॉम्ब फट गया तो वहाँ से बाहर कैसे निकलें, फ्लड आ गया, अर्थक्वेक हो गया, हरिकेन हो गया, टोर्नेडो हो गया, ये सब आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
अब कैसे आप प्रोटेक्ट कर सकते हो सेफ्टी, तो आपको different type of hazard, physical, chemical, biological और मैकेनिकल, ये क्या है, हैजर्ड है, और ये सब आपके दिए हुए हैं। कैसे आप सेफ्टी मेजर कर सकते हो, क्या क्या आपको कीवर्ड के बारे में दिया हुआ है, कीवर्ड में क्या क्या सेफ्टी है, डिस्प्ले के बारे में दिया हुआ है, तो वर्क, वर्क स्टेशन में सफिशिएंट स्पेस होना चाहिए दो चार लोग आपस में निकलने के लिए, ये सारे आपको देखने हैं, ठीक है। इवैक्यूएशन, वर्क प्लेस में हमेशा पब्लिक को निकलने के लिए जगह होना चाहिए, इवैक्यूएशन अच्छे से होना चाहिए, प्रॉपर स्पेस होना चाहिए। वही घुमा फिरा के बोल रहा हूँ, आपको बस ध्यान रखना है कौन कौन से टाइप के हैजर्ड होते हैं, कैसे कैसे स्टेप हमें मेजर लेने हैं। अब हेल्दी लिविंग कैसे होगा, जब आप अच्छा खाना खाओगे, फिजिकल एक्टिविटी करोगे, स्ट्रेस मैनेजमेंट करोगे, हेल्दी माइंड होगा, साउंड स्लीप होगा और गोल सेटिंग होगा, तब जाके आप हेल्दी रहोगे, नहीं तो आप हमेशा टेंशन में रहोगे। जैसे आप अभी टेंशन में हो, पेपर है आपका तेरह तारीख को, तो टेंशन नहीं लेना है। जो जो मैंने वीडियो बनाया है आपको वो पढ़ना है अच्छे से। अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है सब चैनल, सब सारे वीडियो का, वो आपको देखने हैं और एग्जाम आपका अच्छा जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। रिवीजन, रिवीजन में ध्यान देना है, रिवीजन अच्छे से करना है। All the best for your exam. अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है then please like and subscribe my channel. Okay, bye bye, thank you.